प्यार से जोना नहीं पाई जी ये समागम की बाद जो इस रूप में जहां ये सामोरिक विवा की रूप में आज 73 कपल्स है जो जिनका ये बंदन इस रूप में जुड़ रहा है तो ये दो एक हजबन बाई भी सिर्फ आपस में नाता नहीं जोड़ रहे तो उनके परिवार भी आपस में नाता जोड़ रही है तो ये जिल्लेवारी जहां वर और भदू दोनों की है कि कैसे आगे ये भक्ती में लीन होके अपने ये आगे की यात्रा को तै करना है कैसे ये सिर्फ आपस में के लिए दोनों ने एक दूसरे का सरयोग करना है वो उच्छार डालना है कि कहीं वो आलस रूप न हो जाए कोई वक्ती मार्ग में कहीं पीछे हैं तो उसके साथी का परस है कि उसको और इंकरिज करे और ये दादार ये इस विवा से जो अब दो हो गए हैं तो ये दादार सभी पे किरवा करें कि कैसे हर एक समय में बस निरंकार प्रभू कर मात्मारी आगे याद हो तो अपने आप अपनी सारी द्यूटी भी अपने परस भी ये प्यार से आगे से आगे और मुकमल होते जाएंगे तो आज जहां सिर्थ महराश्ट्रा की नी परिवार नहीं है चंडीगर, कुछरात, करनाट का, मध्यपदेश, यूपी दिली और उनाइटड किंडम के भी हैं तो दादार सभी पे किरपा करें कि परिवार में जहां खुशाली हो वहां सेवा समरन सत्संग के जरीए इस निरंकार प्रभू का जो एसास है वो हर एक के जीवन में सदा बना रहें साथ संगेची, धननकाची एक का ड्याक, और ना से किकाक तर में खुशाब हूजागि म do एक किटाग्ण थीवन मुशाब ऑप अ만नकार और संग हो प्रपव लाहें नीह हम उक पिजूदना जह हैं सब रहें लाहें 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 जारे टेजिए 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 बड़ कि अधर्णी कि एस निए टेजिए जार्ट पाप अधर्प लिए टेजिए जैजिए प्रफ आजिसे में किया जा आप अगाया है सबस्क्राइब तोटे में सेवादार परिंपनर पितियों सिर्फार गारा कि अले पूने से हूँ महारच्ट में जी तकष्ट में में जीतर गुप्ता शिरूर से आया हूँ मुंबई से यूपी से भिलॉंग करती है पुने वुपी इभलों का सभागम का ये मेला है हम दोनों एक हो रहे हैं, इससे जहादा खुश्याप को और कोई दिये लागों करोडों लोगों काम को आश्रवात मिल रहा है इतनी उपसेटी में हमारा जीवत का एक उदेश पार पढ़ रहा है बहुत मुशी बिल रही है अब कि साथे अच्छी है निरंकारी मिशन की आमने पिछले साली रिसाइड किया था कि आपको शाथी निरंकारी पदेश्याद से करता है सब्सक्राइब करें अब यहां पर सब्सक्राइब करें अब यह हर पेनाएंगे वदू वदू की गले में हार पेनाकर अपनी जीवन से मिनी शुकार करें सारी मिलकर जैकारों के साथ और और माला नाजी वो सत्गुर माता सुदिशा सविंदर हर देव जी यह सिखलाई कहीं पर भी सिखने को नहीं मिलती यहाँ पर एक दुसरे को नमस्कार करें और इसी भीजने सारे सामने सामने स्टेज के तरफ सत्गुर के तरफ लिगाएं और सारे अपने जगह पर बैठ जाएं स्टीज में जाएं में पीन पर गाई भी बेंगा लोगां दुर साथ कोमिना दुने मादी की आड़ी डेंगी आड़ी पर प्रिमाने बोला हुआ आप्टियाजी जिसार लोगे प्रिमाने गोला अबस्टाइग अश्ची भुरू यदिर देश्वाव लाएता अवद आरे झौूरोधा वचन मन के रख देशोबा पारेगा सत्गुरु सामे जुड़ रही अज़ ओदिलादी अखड़ी आवतार गुरुदा वचन मन के अरे जड़ी है जुड़ हैि सारी आलों हर गड़ी ओशान्ती सुख पाड़ पे सारी आलों हर गड़ीं शान्ती सुख पाड़ आदे सारी आलों खड़़ीं अज़ती है आवचर्णा मेरे सुरिदना आवा कर्ञंडे है हावताइस मुपनी आवचर्णा सुरिदना इनका देशे करिवारे संवे जोडी संवे उमे के जोडी से बनावे वेरा देविच रूलन सोगाता ठोड़ तरी नावे ठोड़ तरी नावे साथ संगत देख यार दी दरे आज के त्रेपर में संसमागम के 27 जनवरी 1220 को मिशन ने सामविक शादियों का ये दिन रचा है जिसमें 74 सामविक शादियां हो रही है और हर्ष की बात ये है कि नासिक में जो ये बड़ी पवितर धर्थी है यहाँ पर 29 गुरूम जो वर है वो मुंबई से आए है 28 वदू मुंबई से आई है और अपने बाकी जो जोन महराश्ट्रा के हैं वहाँ पर 49 वर है और 36 वदू आई है इसके अतरिक बाकी जो इंडिया के जो स्टेट्स हैं उनमें में ही 6 वर है और 10 वदू है और एक वदू यूके से आई है तो यह जो मेसिज है मिशन का वो यह है कि एक सिंपल मैरिज हो वरवदू के परवारों के उपर उस तरीके का जो दिखावा है वो ना हो क्योंकि मिशन इनके लिए ना कि यह अरेंजमेंट करता है इनकी रियाश के लिए इनके परशाग और भी हर परकार के जो एरियाश है वो देख करके कहने का तात्पर है यह कि आज सिंपलिस्टी हूमन वैल्यू जो है वो दूर हो गया आज दिखावा बढ़ गया है लेकिन प्रभू के नजरिया में हम सब एक है तो एकता के अंदर में यह सामुविक शादियां जो है वो सबको हर स्थिती के जो है जो आपको यह भी हर्ष होगा कि स्वाइम बाबा जी की भी जब शादी हुई थी या सद्गुरु मातर जी की भी वो ही सामुविक शादियों में की गई ताकि यह संदेश जाए कि हम सब एक हैं हर परकार एक है एकोनॉमिक वाइज कास्ट वाइज हम मानते नहीं है क्योंकि एक प्रभू और एकर्ष के हम बारक हैं तो आपका कहना कहीं न कहीं यह है आपका निनकार्भी से यह संदेश देता है कि दहेज से प्रहेज किया जाए बिल्कुल यह सिंपलिसिटी का मतलब यह है कि दहेज हम इस तरीके से बैंगते भी नहीं है और सिंपलिसिटी का मतलब यह है कि जो यह पुदानी रीती चलिया ही है जिसके ऊपर आप देख रहे हैं कि हमें इतना देज दिया जाए तो मिशन ये सुन्देश देता है देज से परहेज और सिंप्लिसिटी जो हमारे जीवन में हो वही प्यार क्योंकि जो वरवदू कठा जीवन बिताएं सुखी जीवन बिताएं और गुरुचर्ण के साथ लगे दें इससे बड़ी जो आप